सभी को जय सिया राम और बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, रामचरित भवन का और श्री राम सीताराम जी के चरणों में शीश नवा के। मैं बालकांड दोहा संख्या पचास। ब्रह्म जो व्यापक बिरज अज अकल अनीह अभेद, सो कि देह धरि होई नर, जाहि न जानत वेद। ये एक ऐसा दोहा है बालकांड में जो सारे रामचरित मानस का आधार है। एक ऐसी इसमें शंका है कि वो आधार बन गई रामचरित मानस के कथा के कथन का। और ये जो शंका है, ये जो सती ने करी, ये बता दूं मैं कि शंकर भगवान जब अगस्त्य मुनि के यहाँ से ब्रह्म चर्चा करके लौट रहे हैं सती जी के साथ, तो काल का कुछ ऐसा संयोग पड़ा है उस समय कि सीता जी का हरण हो चुका है त्रेता युग में, और राम लक्ष्मण के साथ सीता जी को बड़े व्याकुल भाव से वन में ढूंढते फिर रहे हैं। कुछ पता नहीं चल रहा है कि सीता को कौन ले गया, कहाँ ले गया। और शंकर भगवान अपने आप को रोक नहीं पाते हैं। वो जानते हैं कि भगवान अवतार ले चुके हैं, उनके आराध्य मनुज रूप में अवतार ले चुके हैं, और वो अगर बताते हैं तो प्रकट हो जाता है कि वो भगवान है। तो उनका जो कारण है जन्म लेने का कि लीन हो मनुज अवतार, वो उद्देश्य पूरा होने में शंका हो जाएगी। तो वो उनको प्रणाम करते हैं और समझ लेते हैं, ब्रह्म के भाव और ब्रह्म के आनंद में डूब जाते हैं। तो उनकी जो अवस्था देखती हैं सती, वो शंका में पड़ जाती हैं कि वो इतना जानती हैं कि ये अयोध्या के राजा दशरथ के पुत्र हैं और ऐसा ऐसा इनके साथ कुछ घटित है कि ये वनवास कर रहे हैं। तो उनको जो शंका होती है, आप देख लीजिए, तो आज कलयुग आ, कलयुग आ गया है और ये शंका करने वाले आज भी आपको कहीं ना कहीं मिल जाते होंगे, टकरा जाते होंगे, जिनका यही प्रश्न होता है, बल्कि वक्तव्य होता है, स्टेटमेंट होता है उनका। तो ये दोहा बहुत ही महत्वपूर्ण दोहा है। इसमें तुलसीदास जी कह रहे हैं कि ब्रह्म जो व्यापक बिरज अज अकल अनीह अभेद, जो ब्रह्म है, जो सर्वव्याप्त है, सभी तरह के दोषों से मुक्त है, रहित है, बिरज माया रचती है। ब्रह्म की जो शक्ति है, जो प्रकृति रूप में, ब्रह्म प्रकट नहीं हो सकता, ब्रह्म दिखता नहीं है, वो केवल अनुभव करने की चीज है, पर वो प्रकट होता है प्रकृति के रूप में। स्वयं ब्रह्म से प्रकृति उत्पन्न है, परंतु प्रकृति ब्रह्म को व्याप्त नहीं होती। ब्रह्म प्रकृति में व्याप्त है, ब्रह्म को प्रकृति या माया व्याप्त नहीं होती है। तो माया रहित है, उसका कभी जन्म नहीं होता है, वो अखंड है। कभी भी ब्रह्म या परम उसी शब्द का अर्थ ही है जिसका कोई भी खंड न किया जा सके, जो सदा पूर्ण रहे।
इच्छाओं से परे है, इच्छा रहित है, उसकी कोई इच्छा ही नहीं है, और अभेद, जहाँ कोई भेद ही नहीं है। तुलसीदास जी ने पूरे रामचरितमानस में, लोग कहते हैं सगुण उपासक, सगुण उपासक, सगुण सगुण उपासक, लेकिन उन्होंने तो पूरे रामचरितमानस में सगुण और निर्गुण का भेद ही मिटाते रहे हैं, बालकांड से लेकर के उत्तरकांड तक। बिनु पद चलई सुनई बिनु काना, उसको हम नहीं कहेंगे, पर ये पूरी तरह से निर्गुण ब्रह्म के लिए कही हुई स्तुति है। और जिसको वेद भी नहीं जानता है, जा ही न जानत वेद, जिस ब्रह्म को पूरी तरह से वेद भी नहीं जानता है, जब वेद बखान करने लगता है ब्रह्म का, तो जितना बखान कर सकता है, वेद में समाये हुए ज्ञान को ही विद्या कहते हैं। और जितना बखान करता है बाद में नेति नेति कह देता है कि इतना ही नहीं, इतना हम कह चुके पर इतना ही नहीं, सब कुछ कहा ही नहीं जा सकता, क्योंकि सब कुछ कह देने का अर्थ ही है कि उसको समेट दिया, हमने सीमा में बांध दिया। तो सो कि देह धरि हो ही नर, क्या वो देह धारण करके मनुष्य बन के आ सकता है? ये सती के मन में शंका उपजती है। और यहाँ पर जो मेरा अपना अनुभव कहता है, जो लोग कहते हैं कि भाई राम मनुष्य है, भगवान नहीं है, ब्रह्म नहीं है, क्योंकि ब्रह्म कैसे मनुष्य रूप धर के आ सकता है? तो अगर ब्रह्म मनुष्य रूप नहीं धर सकता है तो ये तो उसकी एक अयोग्यता हो गई। जो सब तरह से योग्य है, जो देह धरी नहीं, देह धारण नहीं किए, पर वो तब भी देह धर सकता है, यही उसकी योग्यता है कि बिना।
देखो साहब बता देंगे पैसा।
मैं बता सकूँ।
तो यहाँ पर सती जी जो है वो एक जीव आत्मा के रूप में है, जो संसार की जीवात्मा है उनका प्रतिनिधित्व कर रही है। और शंकर जो है वो सब ज्ञान को, सब जितना भी आगम जो ज्ञान संसार में आया है, वो चाहे ब्रह्म ज्ञान हो, चाहे योग विद्या हो, चाहे तंत्र विद्या हो, जितने भी तरह के ज्ञान है वो शंकर के द्वारा संसार में आए हैं। शंकर गुरु रूप में पार्वती को बताते हुए, सिखाते हुए उस ज्ञान को संसार में फैलाए हैं। संगीत है, कला है, नृत्य है, जो भी है, परंतु सती को नहीं बताया। सती से कहते हैं कि जाओ परीक्षा ले लो, ये जो सती की शंका है। तो यहाँ पर हमको रामचरितमानस ये समझाने का प्रयास करती है कि अगर आप शंका करेंगे तो साथ में शंकर भगवान भी है तो भी आपकी शंका का निवारण नहीं कर सकते। शंका का निवारण करने वाला शंकर है, पर आपके अंदर जिज्ञासा होनी चाहिए। जिज्ञासा कहते हैं जानने की इच्छा को, और शंका कहते हैं कि आपने पहले ही पर्दे डाल दिए हैं, आपने अपने मन को तैयार कर लिया है स्वीकार न करने। तो शंकर जी कहते हैं हम बैठे हैं, जाओ तुम परीक्षा ले लो। तो यहाँ पर हम लोग बार बार रामचरितमानस में पढ़ते हैं कि बुद्धि से परे है, ब्रह्म बुद्धि से परे है, ईश्वर बुद्धि से परे, तो भगवान बुद्धि ना देता हमें। जब वो बुद्धि से परे तो बुद्धि दी क्यों?
बुद्धि से परे है, पर बुद्धि दी है कि आप अपने बुद्धि से, ज्ञान से, विवेक से उसको जानो, समझो। जब आपको आपका मन बुद्धि उसे स्वीकार करे तब मानो, अंधविश्वास नहीं करना है कि जो कह दिया वो करने लग गए। अंधविश्वास या ऐसे ही मानने लगे तो फिर कोई मतलब ही नहीं रह गया, कोई ज्ञान की बात आगे से पीछे अगली पीढ़ियों तक कैसे जाएगी। तो इसलिए कभी भी ईश्वर को ये ना माने कि बुद्धि से परे होते हुए भी उसको बुद्धि के द्वारा, शरीर के द्वारा, ये सब साधन है, ये सब दिए गए हैं, तो इनके द्वारा ही जाना जा सकता है। तो ये जो दोहा मुझे लगता है अभी ओम जी ने जिस सैंडविच की बात करी, तो जब मैं ये दोनों दोहे जो मैंने चुने थे, दोहा संख्या 50 और 31, तो ये मुझे कोष्ठक जैसे लगे थे, ब्रैकेट जैसे। 132वां दोहा है, यही 132वां है, जही विधि होई है परमहित नारद सुनहु तुम्हार, सोई हम करब न आन कछु बचन न मृषा हमार। ये उस समय का है कि जब नारद जी को अहंकार हो गया, सती को शंका हो गई, तो शंकर के पास गई। शंकर ने कहा जाओ, बुद्धि है तुम्हारे पास, परीक्षा ले लो, परीक्षण कर लो, उसमें खरे उतरे तो मानो, नहीं तो जैसी तुम्हारी मर्जी। और नारद जो तपस्या करके काम को जीत करके, अब देखिए शंकर भगवान को भी कामदेव ने उनके ऊपर भी जाके अपना फंदा डाला। क्यों डाला? विवाह करें, सब लोग चाहें ये विवाह करें, तो उन्होंने काम को भस्म किया। और नारद जी तपस्या में रम गए, प्रकृति के सानिध्य में गए। जैसे अभी अम्बे जी ने बताया कि प्रकृति के सानिध्य में ही आपको ईश्वर का बोध हो सकता है। प्रकृति के सानिध्य में नारद जी गए, उनको भगवान में लीनता हो गई, बैठ गए और कामदेव भी उनको डिगा नहीं पाए, तो उन्होंने क्षमा किया, भस्म नहीं किया, उन्होंने काम को क्षमा किया और अहंकार में भर गए कि हमने तो काम को जीत लिया। तो जब अहंकार आ गया तो भगवान ने उनको विवाह करने से रोक दिया। शंकर जो विवाह नहीं करना चाह रहे, उनके पीछे पड़े सब जने कि विवाह करो, विवाह करो, विवाह करो। और नारद जी जो विवाह करना चाह रहे हैं, कह रहे हैं जय विधि नाथ होई तो मोरा करो सो बेगी दास में थोड़ा जल्दी करो, मैं आपका दास हूँ, जल्दी करिए। अधीर हो गए। तो भगवान ने क्या रचा, इन ये विवाह ना करने पाए। क्यों? तो कोष्ठक की हमने बात करी, काम भावना से वशीभूत होकर जो काम आप संसार में करेंगे वो अनिष्टकारी होगा आपके लिए भी और विश्व के लिए। लेकिन काम भावना से रहित होकर संसार के कल्याण के लिए आप जो कार्य करेंगे वह सदा कल्याणकारी होगा। जब आप विश्व के कल्याण की भावना रखेंगे तो आपका तो अपना कल्याण, शंकर कल्याण कर, तब तो आप कल्याणकारी हो ही गए। शंकर माने कल्याण, कर माने जो करे।
तो विश्व का कल्याण करने वाला शंकर है। तो भगवान कहते हैं कि हाँ हाँ मैं वही करूँगा हे नारद जिसमें तुम्हारा हित होगा, उसके अलावा दूसरा कुछ नहीं करूँगा। ये वचन मैं तुमको देता हूँ और ये वचन झूठ नहीं होगा। तो इससे जो आजकल के संदर्भ में हम अगर बात करें, हम मन्नत बहुत जल्दी मांगते हैं। सोलह सोमवार रह लेंगे, सोलह शुक्रवार रह लेंगे, इक्कीस बृहस्पतिवार रह लेंगे, ऐसी मन्नतें करते हैं, पूरी हो गई तो बहुत खुश होते हो, नहीं पूरी हुई तो तुरंत भगवान बदल लेते हैं। मन का जो ना हो, नजरों की बातें करते हो, ईमान बदलते देखा है, मेरी ही पंक्तियाँ हैं, मन का जो ना हो पाए भगवान बदलते देखा है। तो लोग सोलह सोमवार के बाद भगवान बदल लेते हैं जब उनकी मन्नत नहीं पूरी होती है, पर वो ये नहीं जानते हैं कि वो हमको जो नहीं दिया है वो क्यों नहीं दिया है, क्योंकि हमको नहीं पता है कि उसमें हमारा हित है कि अहित है। तो वही छोड़ देना चाहिए उसके ऊपर कि जही भी हुए नाथ ही तुमोरा, करहु सो बेगी दास मैं तोरा। तो उसके उत्तर में भगवान यही कहेंगे कि जही भी हो यही परम हित नारद सुनो तुम्हार। वो भी एक यहाँ पर जीव का जो भक्त है उसका प्रतिनिधित्व कर रहे हैं नारद जी। और जब भक्त रहेगा तो अहं भाव अगर उसके अंदर आएगा तो भगवान उस अहम भाव को बढ़ने ही नहीं देंगे, वो शंका तक पहुंचेगा ही नहीं। वो छोटा अंकुरन हुआ और भगवान ने उसे जड़ से उखाड़ करके फेंक दिया। तो ये जो है दोनों दोहे मुझे पूरे बालकांड के कह लीजिए या मानस के कह लीजिए, मुझे कोष्ठक जैसे प्रतीत होते हैं कि हम शंका करके जाते हैं, हम भक्त बन के जाते हैं, तो भक्त बन के जाते हैं। अगर अहंकार आएगा तो हम भगवान की ही शरण में जाएं कि हे भगवान, हमारे मन में जो भी कामनाएं, जो भी इच्छाएं उत्पन्न हो, उनको आप तभी पूरा करिए जब हमारे लिए हितकर हो, अन्यथा उन इच्छाओं को समूल हमारे मन से नष्ट कर दीजिए। इसी में हमारा कल्याण है। इन्हीं थोड़े से शब्दों के साथ मैं आप सब सबसे आज्ञा मांगती हूँ, अनुमति चाहती हूँ। जय श्री राम।